Welcome back everyone, welcome to civil services study. 571 test complete हो गए थे, यह टेस्ट नंबर 572 इंपॉर्टेंट है सारे के सारे प्रश्न, उसी के आगे से कंटिन्यू करते हैं हम। ज्योग्राफी चल रही है अपनी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जितनी भी टेस्ट सीरीज़ इस चैनल पर चल रही हैं उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसका लाभ उठाते रहिए। क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर और बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, जल एक चक्रीय संसाधन है। पृथ्वी पर मानव तथा अन्य जीवों के उपयोग के लिए अलवणीय जल अलवणीय जल की मात्रा केवल तीन प्रतिशत ही है। गोदावरी, कृष्णा और कावेरी में वार्षिक जल प्रवाह का उपयोग गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की अपेक्षा अधिक होता है। क्या? अलवणीय, लवणीय का विलोम हो गया अलवणीय, केवल तीन प्रतिशत यह पृथ्वी पर, करेक्ट है। जल बिल्कुल एक चक्रीय संसाधन है, ठोस द्रव, द्रव से गैस, फिर वापस पृथ्वी पर वर्षा और बर्फ के रूप में, स्नोफॉल के रूप में। और तीसरा भी करेक्ट है, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी में वार्षिक जल प्रवाह का उपयोग गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की अपेक्षा अधिक होता है। सारे के सारे करेक्ट हो गए, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। तो बिल्कुल एक जल एक चक्रीय संसाधन है जो पृथ्वी पर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। पृथ्वी का लगभग इकहत्तर प्रतिशत धरातल पानी से आच्छादित है। कितना? Seventy one percent. परंतु अलवणीय जल कुल जल का केवल तीन प्रतिशत है। यह दक्षिण भारतीय नदियों कौन कौन सी? गोदावरी, कृष्णा और कावेरी इत्यादि पर बांध बनाकर वार्षिक जल प्रवाह का अधिकतर भाग सिंचाई, विद्युत उत्पादन आदि के काम में लाया जाता है, जबकि ब्रह्मपुत्र और गंगा बेसिनों में संरचना के अभाव के कारण अभी भी जल प्रवाह का अधिक उपयोग संभव नहीं हो सका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में भौम जल का सर्वाधिक उपयोग करने वाले राज्य निम्नलिखित में से कौन से हैं? कौन करते हैं ग्राउंड वाटर का सबसे ज़्यादा उपयोग बताइए? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो भौम जल का सर्वाधिक उपयोग करने वाले राज्य क्रमशः पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और तमिलनाडु हैं। मध्यम दर से भौम जल का उपयोग करने वाले गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, त्रिपुरा और महाराष्ट्र हैं। भौम जल क्षमता का कम उपयोग करने वाले राज्य छत्तीसगढ़, उड़ीसा और केरल हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस नदी बेसिन का कुल पुनः पूर्ति योग्य भौम जल सबसे कम होगा, इनमें से बताइए।
ऊपर वाली तो बारह मासी हो गई, तो स्वर्ण रेखा ही हो जाएगा। चंबल का भी ठीक ठाक ही है। तो देखिए, भारत में स्वर्ण रेखा नदी बेसिन का कुल पुनः पूर्ति योग्य जल संसाधन लगभग एक दशमलव आठ दो घन किलोमीटर है, जो सभी नदी बेसिन में सबसे खराब है, मतलब कम है। गंगा नदी बेसिन का पुनः पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन सर्वाधिक है, 170 घन किलोमीटर। देश में कुल पुनः पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन लगभग कितना है? 432 घन किलोमीटर। इनमें से 170 तो गंगा ही के हो गया अकेली का। देखिए, अन्य नदी बेसिनों जैसे कि तापी का आठ दशमलव दो सात घन किलोमीटर है तथा चंबल तथा इसकी सहायक नदियों का सात पॉइंट एक नौ घन किलोमीटर पुनः पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन है। तो सबसे कम किसका हो गया? स्वर्ण रेखा का एक दशमलव आठ दो। तापी का भी कम है, लेकिन तापी चंबल इनका भी कम ही है, लेकिन उतना कम नहीं है जितना स्वर्ण रेखा का, तो बर्बाद है सबसे। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, भारत में धरातलीय और भौमजल का सबसे अधिक उपयोग कृषि में होता है। औद्योगिक क्षेत्र में सतही जल का सबसे कम उपयोग में लाया जाता है। औद्योगिक क्षेत्र में सतही जल को सबसे कम उपयोग में लाया जाता है। इंडस्ट्रियल में सबसे कम लाया जाता है क्या ग्राउंड वाटर? करेक्ट है। और सबसे अधिक एग्रीकल्चर में, बिल्कुल दूर दूर बिखरे होते हैं खेत, क्या करते हैं उसमें, ट्यूबवेल खोदते हैं या फिर ज़मीन से तो पानी निकालते हैं ना। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए, भारत में धरातलीय और भौमजल का सबसे अधिक उपयोग कृषि मतलब एग्रीकल्चर में होता है। एग्रीकल्चर, इसमें धरातलीय जल का नवासी एटी नाइन प्रतिशत और भौम जल का बयानवे प्रतिशत जल उपयोग होता है। औद्योगिक क्षेत्र में सतह जल का दो प्रतिशत सबसे कम है और भौम जल का पाँच प्रतिशत ही उपयोग में लाया जाता है। घरेलू सेक्टर में धरातलीय जल का नौ प्रतिशत है और भौम जल का तीन प्रतिशत है। देखिए, भविष्य में भविष्य में विकास के साथ साथ देश में औद्योगिक और घरेलू सेक्टरों में जल का उपयोग बढ़ने की संभावना है। क्या संभावना बढ़ ही रहा है दिन ब दिन। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, धरातलीय जल के मुख्य स्रोत नदियाँ, झीलें, सरोवर और तालाब हैं। बिल्कुल हैं, और कौन से होंगे? भारत में सभी नदी बेसिनों में औसत वार्षिक प्रवाह का एक तिहाई वन थर्ड धरातलीय जल का ही उपयोग किया जाता है।
भारत में या भारत के सभी नदी बेसिनों में औसत वार्षिक प्रवाह का एक तिहाई धरातलीय जल का उपयोग ही किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। तो देखिए, धरातलीय जल के मुख्य स्रोत नदियाँ, झीलें, सरोवर और तालाब हैं। देश में कुल नदियों तथा उन सहायक नदियों की लंबाई, किन सहायक नदियों की लंबाई? जिनकी लंबाई एक दशमलव छः किलोमीटर से अधिक है, वो कितनी है कुल? दस हज़ार तीन सौ साठ नदियाँ। भारत में सभी नदी बेसिनों में औसत वार्षिक प्रवाह कितना है? एक हज़ार आठ सौ सत्तर घन किलोमीटर अनुमानित। अब देखिए, किंतु स्थलाकृतिक जलीय और अन्य दबावों के कारण प्राप्त धरातलीय जल का लगभग 690 घन किलोमीटर बत्तीस प्रतिशत जल का ही उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये घन किलोमीटर में दे दिया, 690 घन किलोमीटर यानी बत्तीस प्रतिशत जल का ही उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, वर्षा की कमी के कारण जल पूर्ति के लिए महाराष्ट्र और राजस्थान में भौमजल संसाधनों के अत्यधिक उपयोग से भौमजल स्तर नीचा हो गया है, निम्न हो गया है। अधिक जल निकासी के परिणाम स्वरूप भूमिगत जल में फ्लोराइड का संकेंद्रण बढ़ गया है। बढ़ गया है, घट गया है? बढ़ेगा ही ऑब्वियसली, घटेगा क्यों? करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए, विगत कुछ वर्षों में वर्षा की कमी के कारण जल पूर्ति के लिए महाराष्ट्र और राजस्थान में भौमजल संसाधनों के अत्यधिक उपयोग से भौमजल स्तर जो है वो नीचा हो गया है, मतलब ग्राउंड वाटर और नीचे चला जा रहा है। पहले तो ऊपर तक ही पानी मिल जाता था। तथा अधिक जल निकासी के परिणाम स्वरूप भूमिगत जल में फ्लोराइड का संकेंद्रण जो है वो बढ़ गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। चार स्टेटमेंट है इस बार, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। एलिमिनेशन मेथड अपनाइएगा, समय कम, समय बचाइएगा। नदियों में प्रदूषकों का संकेंद्रण ठंडी के समय में अधिक होगा। सोचिए सोचिए, ठंडी के समय में अधिक होगा या फिर गर्मी के समय में? भारत में नदी क्षेत्रों में सबसे अधिक प्रदूषित नदी क्षेत्र दिल्ली और इटावा के बीच यमुना नदी क्षेत्र है। भौमजल प्रदूषण का कारण भारी विषैली धातुओं, फ्लोराइड और नाइट्रेट का संकेंद्रण है। नीति आयोग राष्ट्रीय जल संसाधन की गुणवत्ता की मॉनिटरिंग करता है क्या? गलत है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड करता है, राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ मिलकर। फोर को एलिमिनेट कर दीजिए, कर दीजिए, कर दीजिए। और नदियों में प्रदूषकों का संकेंद्रण गर्मी में बढ़ेगा, ठंडी में थोड़ी बढ़ेगा। गर्मी में जब वर्षा की कमी होगी, नदियाँ सूखेंगी, सनलाइट बढ़ेगी। ठीक है, तो करिए पहले को भी एलिमिनेट।
दो और तीन ही होगा, फिर इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, दूसरा और तीसरा सही है। तो नदियों में प्रदूषकों का संकेंद्रण ठंडी के मौसम में नहीं बल्कि गर्मी के मौसम में बहुत अधिक होता है, क्योंकि गर्मी के समय नदियों में जल का प्रवाह कम होता है। ठीक है, तो गलत है पहला। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ मिलकर राष्ट्रीय जल संसाधन की गुणवत्ता की मॉनिटरिंग करता है, न कि नीति का आयोग। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन सा या से अधिनियम जल प्रदूषण से संबंधित है? जल अधिनियम 1974, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986, जल उपकर अधिनियम 1977। तो जल अधिनियम 1974 और जल उपकर अधिनियम 1977 लगा दें अभी? नहीं लगाएंगे क्योंकि ये भी है, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986 भी है, तीनों। तो जल प्रदूषण को कम या नियंत्रित करने के लिए जल अधिनियम 1974 लाया गया, मतलब प्रदूषण का निवारण और नियंत्रण। विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों को, जिसमें जल प्रदूषण भी शामिल था, को नियंत्रित करने के संदर्भ में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986 लाया गया, किंतु प्रभावपूर्ण ढंग से कार्यान्वयन इसका नहीं हो पाया। जल उपकर अधिनियम 1977 को जल प्रदूषण को कम करने के लिए लाया गया था, किंतु सही रूप से कार्यान्वयन इसका भी नहीं हो पाने के कारण इससे लाभ नहीं मिल पाया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। जल का पुनः चक्र और पुनः उपयोग के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? देखिए, पुनः चक्र और पुनः उपयोग द्वारा अलवणीय जल की उपलब्धता को सुधारा जा सकता है। कम गुणवत्ता वाले जल का प्रयोग उद्योग में करने से जल पर होने वाली लागत को कम किया जा सकता है। पुनः चक्रण द्वारा पुनः पूर्ति योग्य जल की उपादेयता व्यापक है। बिल्कुल, ये तो तीनों के तीनों करेक्ट हैं स्टेटमेंट। तो वन टू थ्री किसमें है? बी में है। तो देखिए, पुनः चक्र, पुनः चक्र और पुनः उपयोग द्वारा अलवणीय जल की उपलब्धता को सुधारा जा सकता है। किसी एक क्षेत्र में प्रयोग होने वाले जल का प्रयोग दूसरे क्षेत्र में करके अलवणीय जल की उपयोगिता बढ़ाई जा सकती है। जैसे कैसे करेंगे हम? जैसे नगरीय क्षेत्रों में घरेलू कार्यों में प्रयुक्त पानी का प्रयोग बागवानी के लिए करके आप अच्छी गुणवत्ता वाले पानी को बचा सकते हो, पीने के पानी को बचा सकते हो। और वर्तमान में पानी का पुनःचक्रण एक सीमित माप में किया जाता है, फिर भी पुनःचक्रण द्वारा पुनः पूर्ति योग्य जल की उपादेयता व्यापक है।
अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, समुद्र तट रेखा का दंतुरित होना लैगून और झीलों के बनने का कारण बनता है। केरल, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के खारे जलाशय, मछली पालन, कौमा नारियल और चावल की कुछ निश्चित किस्मों आदि की सिंचाई में प्रयोग होते हैं। कुछ लगा दिया है, अगर अधिकांश लगा देता तो ब्लंडर हो जाता। करेक्ट है दूसरा वाला स्टेटमेंट। समुद्र तट रेखा का दंतुरित होना लैगून और झीलों के बनने का कारण है, बिल्कुल है, दोनों के दोनों सही है, सी है। तो देखिए, भारत की समुद्र तटरेखा विशाल है और कुछ राज्यों में समुद्र तट रेखा जो है वो बहुत दंतुरित है। इसी कारण बहुत सी लैगून और झीलें जो हैं बन गई हैं। अच्छा, अगर ये पूछा जाए भारत के राज्य की किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है, तो सबसे लंबी गुजरात की याद रखिएगा। उसके बाद किसकी है? आंध्र प्रदेश की है। उसके बाद किसकी है? महाराष्ट्र की है। तो केरल, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में इन लैगूनों इन लैगूनों और झीलों में बड़े धरातलीय जल संसाधन है। आगे देखिए, इन जलाशयों में खारा जल है जिसका उपयोग मछली पालन, नारियल और चावल की कुछ निश्चित किस्मों आदि की सिंचाई में किया जाता है। केरल और पश्चिम बंगाल में लैगूनों और झीलों का जल लवणीय होता है, अतः इस जल का उपयोग पीने के पानी में नहीं किया जाता। ठीक है, तो अच्छे से इनका रिवीजन कर लीजिएगा। प्रकृति में जल संसाधन टॉपिक था एनसीईआरटी ट्वेल्थ क्लास की। धन्यवाद।